केंड सरकार के किसानों से संबंधित तीन अध्यादेशों के खिलाफ कॉंग्रेस ने हर्दा के घंटागर चौप से दान्दी यात्रा की शुरुआत की है जो 6 दिनों में भूपाल पहुंचेगी किसानों के मुद्दों को लेकर कॉंग्रेस ने सीएम शिवराज सिंग चौहान और प्रिशी मंत्री कमल पटेल को घिरने के लिए हर्दा के घंटागर चौप से दान्दी यात्रा की शुरुआत की है चौप में राश्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा को माल्यारपन करने के बाद पैदल मार्च शुरू हुआ यह दान्दी यात्रा 6 दिनों में भूपाल पहुंचकर राजशिपाल को घ्यापन देकर खत्म होगी कॉंग्रेस किसानों के विभी मुर्दो सहित सरकार द्वारा मंदी और खेती पर लाई गए तीनों अध्यादेश वापस लेने की मान रखेगी यह है मान, खिशी और किसानों के लिए लाई गए किसान गिरोभी अध्यादेश वापस ले जाए सभी फसलों की समर्थन मूल्य पर खड़ीदी ते हो 2019 की नुकसानी की 75 फीसदी 6 राहत राशी और फसलों का भाव अंतर भुपतान राशी वा कार्य माफी और गेहूं का बोनस दिया जाए प्राकृतिक आपदा से नश्ट पसल के नुकसान की भरपाई के लिए आर बीसी 6 चार के तहट 40,000 रुपे प्रती हिक ते राहत राशी दी जाए समर्थन मूल्य पर मूल खड़ीदी ना होने के कारण किसानों को भावांतर की राशी दी जाए अमानक खाद बीज के कारण हुए नुकसान की भरपाई हो और संबंधित कमपनियों पर कारवाई हो गोशाला में गायों के खर्च पर की कतोती की मिर्ने को वापस लिया जाए मवेशियों से फसल बचाव के लिए कदम उठाए जाए चौकडी सोसाइटी में चना खरीदी में हुए घोटाले की जाच कर दोशियों पर कारवाई हो किसानों का भुपतान तुरंग किया जाए चने की गुनवत्ता की जाच संद्धिन के सामने हो इस साल जिन किसानों का प्रीमियम सभी बैंकों ने काटा है इनके खातों में पूरी राशी बिना एरिया फैक्टर के दी जाए वर्षा के कारण मूँव फसल की नुकसानी सोयावी इन फसल की बोवनी नहीं होने से नुकसान वो बोवनी के बाद खराब हुई फसल की भरपाई आर बीसी चे चार के तहत की जाए जिला सहकारी केंड्रिय बैंक के द्वारा सहकारी समिती के माध्यम से किसानों को नगद दिया जाए कॉंग्रेस नेता का कहना है कि किसानों की फसले पूरी तरह से खराब हो गई है लेकिन सरकार अब तक सवे शुरू नहीं करा पाई इस साल बेचे गए गेमू पर बोनस एवं समर्थन मूल्य पर मूम की खरीदी ना होने के कारण किसानों के खातों में भावान तर राशी जमा की जानी चाहिए उन्होंने कहा कि किसानों को लेकर केम सरकार के तीनों अध्यादेश से आने वाले दिलों में किसान खुपकी जमीन पर घुलाम बनकर काम करेगा इसलिए सरकार को किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए अध्यादेशों को जल्ग वापस लेना चाहिए देना होगा तानों पर मुजा देना होगा रोच पेरी ताना साही नहीं चलेगी चमलो बाजी बंद करो तारिक पे तारिक देना बंद करो किसानों के समान में क्या जवान कONGRESS PARTY क्या भाद किसानों के समान में किसान डांडी आतरा का उद्द सीधा सीधा है किसानों किसान अप्तेचार हो रहा है देखने में आ रहा है कि बार बार ये उसके अपने मौजा की डेट बढ़ा देते हैं कभी बीमा की डेट बढ़ा देते हैं और दे कुछ भी नहीं रहे हैं अभी आपने देखा कि बीमा उन इस तरह से किसानों को मौज़ा देना चाहिए अभी बरतवाने फसले पूरी खराब हो गई है तो प्राड़ देना चाहिए और और किसानों की समस्या भूसारी चल रही है उसके लिए यह डांडी आत्रा कांग्रेस के लोगों ने हर्दा से भुफाल तक निकाली है और भुफ गंतरी जी वी ध्यान्टी दे रहे हैं सिर्फ बाते हो रही है आम जमीन तो कुछ नहीं हो रहा इसलिए गांडी जी ने अपने में देकर रान्डी यातरा निकाल निकाल कर आंदोलन किया ते इसी तरह कांग्रेस भी उनका नुसरान करते हुए गांडी जी तेटिविवां पर करते हुअ निकाली है जिसमें हमारे साथी सब लोग आ जा रहे हैं और हो पाल जाका इस बात को रखेंगे तुसमें और भी दस्ते रस्ते सामीन होते जाएंगे और रस्ते ृस्ते सब लोग मिलते हुए उस यात्रा को सपल बनाए में इस झाल